Hello everyone, welcome to OnlyIAS. स्वागत है आप सभी का करंट अफेयर्स के हमारे इस वीकली प्रोग्राम में, जिसमें हम इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के मुद्दों को डिस्कस करते हैं और साथ में यूपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को भी डिस्कस करते हैं। तो इस वीक हमें तीन महत्वपूर्ण मुद्दे डिस्कस करने हैं। The first important issue is Russia Ukraine war and its impact on Asian countries. अब देखिए, रशिया यूक्रेन वॉर पर हम पहले भी डिस्कशन कर चुके हैं, आप बोलेंगे प्रीवियस सीरीज में भी हमने इस चीज़ पर बात की थी। तो देखिए, पहले जो एस्पेक्ट था वो इंडिया के मीडिएटर रोल को लेकर था कि क्या इंडिया रशिया और यूक्रेन के बीच में एक मीडिएटर का रोल प्ले कर सकता है, अगर हाँ तो कौन-कौन से चैलेंजेस आएंगे, इन पर हमने बात की थी। लेकिन इस बार हम एकदम डिफरेंट टॉपिक पर बात करेंगे कि इस वॉर का एशियन कंट्रीज पर क्या-क्या इंपैक्ट पड़ेगा। ठीक है, तो आपको ये टॉपिक भी जरूर देखना है और प्रीवियस सीरीज में जो हमने डिस्कशन किया था उसको भी देखना है और दोनों को कंबाइन करके एक नोट्स बना लेने हैं सो डेट एग्जामिनेशन में कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप उसको सॉल्व कर पाने में सक्षम होंगे। ठीक है, और ये हमारा फाइनल आर्टिकल होगा रशिया यूक्रेन वॉर पर। अब हम इसके बाद रशिया यूक्रेन वॉर को लेकर कोई भी फर्दर डिस्कशन नहीं करेंगे। ठीक है, तो हमारा कॉम्प्रिहेंसिव आर्टिकल आज यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद second important issue is G twenty presidency. Bharat को जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी, अ, मिल चुकी है, ऐसे में क्या पांच टेक अवे हैं इस प्रेसिडेंसी के बाद, वो हमें इसमें डिस्कस करने हैं। और जी ट्वेंटी को भी हम पहले ही एक सीरीज में डिस्कस कर चुके हैं, जिन्होंने नहीं देखा है वो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर पहले लेक्चर को देख सकते हैं, वहां से जी ट्वेंटी आपका कवर हो जाएगा। And the third important issue is India ASEAN relation. तो भारत और आसियान के रिलेशन किस प्रकार के हैं, अभी रिसेंटली जो बैठक हुई है उसमें क्या आउटकम्स रहे, ऐतिहासिक रूप से हमारे संबंध कैसे हैं आसियान के साथ और इनका फ्यूचर क्या है, इन सभी एस्पेक्ट पे हमें बात करनी है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं लेक्चर को। लेकिन एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और देता हूँ, क्योंकि, आ, लास्ट जो हमारा इंटरनेशनल रिलेशन का सीरीज था उसमें एक मिस्टेक हुई थी इंडिया एंड पाकिस्तान के रिलेशन को लेकर, जहां पर उरी और पठानकोट में आपको थोड़ा चेंजेस करना है। वहां 2015 की जगह दोनों में 2016 आएगा। ठीक है, हालांकि ईयर्स आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं रहते, फिर भी वहां जो छोटी सी माइनर मिस्टेक है उसको आप जरूर चेंज कर लीजिएगा। ओके, नाउ एक छोटी सी इंफॉर्मेशन हमारे इनिशिएटिव के बारे में। नवंबर मंथ लगभग खत्म हो चुका है, ऐसे में बहुत सारे एस्पिरेंट परेशानी फील कर रहे हैं कि उन्होंने करंट अफेयर्स प्रिपेयर नहीं किया, उनका स्टैटिक पोर्शन अच्छे से तैयार नहीं है, तो कैसे छः महीने वो, वो प्रीलिम्स की तैयारी कर पाएंगे। ठीक है, तो ऐसी सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हम प्रारंभ बैच स्टार्ट कर रहे हैं, जहां पर आपको टाइम बाउंड मैनर में स्टैटिक एंड करंट अफेयर्स का सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा। साथ में आपको वीकली एंड मंथली बेसिस पर हम टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड करेंगे सो डेट आप अपनी प्रिपरेशन में कॉन्फिडेंस महसूस करें। और ये batches Hindi medium and English medium दोनों में रहेंगे, तो आपको कोई लैंग्वेज को लेकर समस्या यहाँ फील नहीं होगी। और अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है इस कोर्स को लेकर, आप हमें कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर, और आप हमें मेल भी ड्रॉप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए वापस आते हैं और अपने पहले आर्टिकल को डिस्कस करते हैं और देखते हैं आखिर रशिया यूक्रेन वॉर में क्या नया अपडेट हमें देखने को मिल रहा है। तो देखिए, यहाँ पर हुआ यह है कि रशिया ने यूक्रेन के खेरसन प्रांत से अपने आप को वापस ले लिया है। अब यहाँ पर इसका बहुत सारे इम्प्लीकेशन हो सकते हैं, इसी को हमें समझना है। देखिए, रशिया ने पहले तो खेरसन को अपने कब्जे में लिया और इसको अपना इंटीग्रल पार्ट घोषित किया, लेकिन अभी वो यहाँ वापस हो रहा है। तो इसके क्या इम्प्लीकेशन है? देखिए, अगर रशिया खेरसन नामक प्रांत से वापस हो रहा है, इतनी बड़ी मेजर कंट्री होके, तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये रशिया की वीकनेस को दिखा रहा है, ठीक है। और अगर रशिया वीक होगा तो इसका सीधा इंपैक्ट पड़ेगा एशिया पर, और सिर्फ एशिया ही नहीं, इवन वेस्टर्न कंट्रीज पर भी तो इसका इंपैक्ट पड़ेगा ना सर, ठीक है। तो अमेरिका पर भी इंपैक्ट आएगा, कुछ यूरोपियन कंट्रीज पर भी इसका इंपैक्ट आएगा। तो हम यहाँ पर एशिया वाले पर्सपेक्टिव पे बात करेंगे, ठीक है। देखिए, एशिया पर किस तरीके से इंपैक्ट आएंगे, इस इंपैक्ट को समझने से पहले आप कुछ डायनेमिक समझिए। देखिए, हमें तीन चीजों पर फोकस करना है। एक है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, दूसरा रशिया और तीसरा चाइना। इस एंगल पे फोकस करिए, ठीक है। तो अगर हम यहां पर देखें तो आपको एक क्लियर फॉर्मेशन दिखाई देगा कि रशिया और चाइना आपस में एक दूसरे के सपोर्टर हैं। इन दोनों के रिलेशन काफी अच्छे रहे हैं, चाहे आप ऐतिहासिक रूप से देखें, चाहे आप इकोनॉमिक रूप से देखें, चाहे आप स्ट्रेटेजिक तरीके से देखें, दोनों ही कंट्रीज के रिलेशन काफी अच्छे हैं। और एक दूसरी तरफ कंट्री है यूनाइटेड स्टेट, जो इन दोनों को ही अपना दुश्मन मानता है और इन्हें एक राइवल की तरह देखता है, इन्हें एक चैलेंज की तरह देखता है, ठीक है। तो यूएस क्या कोशिश करेगा? यूएस ये कोशिश करेगा कि अगर रशिया किसी भी वजह से कमजोर हो जाए, डिसएडवांटेज में रहे, तो इसका सीधा सीधा बेनिफिट मुझे मिलेगा, मतलब यूएस को मिलेगा, ओके। और उसके बाद अगर रशिया कमजोर होता है, इसको डिसएडवांटेज होता है, तो कहीं ना कहीं चाइना को भी इसका डिसएडवांटेज देखने को मिलेगा। और चाइना को अगर डिसएडवांटेज मिलेगा तो इसका इंपैक्ट पूरे के पूरे इस एशिया रीजन पर देखने को भी मिलेगा, ठीक है जी। तो ये चीज आपको यहाँ समझ में आई। इसके बाद यहाँ मैं आपको बा-, लेकर जाता हूँ दूसरे पॉइंट पर। तो हमने अभी ट्रायंगुलर डायनेमिक समझा। Now the second important point is strategic front. अगर हम स्ट्रेटेजिक फ्रंट से देखने की कोशिश करें तो यदि इस वॉर की वजह से चाइना कमजोर होता है तो अमेरिका अपनी स्ट्रेटजी को शिफ्ट करेगा चाइना को कमजोर करने के लिए। तो हमने अभी डायनेमिक्स में बात की थी कि यूएस के दो राइवल्स हैं, फर्स्ट वो देख रहा है रशिया को और सेकंड वो देख रहा है चाइना को। आपने देखा होगा कि जब से बाइडेन प्रेसिडेंट बने हैं अमेरिका के, तब से वो हर फोरम्स पर चाइना को एक चैलेंज के रूप में प्रदर्शित करते आए हैं, ठीक है, और रशिया को भी अपना चैलेंजर मानते आए हैं, ओपनली उन्होंने ऐसा बोला है। तो रशिया तो हमें यहां पर दिखाई दे रहा है कि यूक्रेन में पहले से ही कमजोर हो रहा है, तो अभी यूएस का पूरे का पूरा फोकस कहां शिफ्ट हो जाएगा? चाइना के ऊपर, कि इसको किसी भी तरीके से कमजोर किया जाए।
तो ऐसे में चाइना की जो रियलिस्ट हैं, मतलब वहां के यथार्थवादी लोग हैं इंटरनेशनल रिलेशन वाले, उनको ये लग रहा है कि अब हमें यूएस के साथ अपने रिलेशंस को मॉडरेट करना चाहिए और जो डिफरेंसेस हैं, जो चैलेंजेस हैं, उनको कम करने की कोशिश करनी चाहिए। क्योंकि अगर चाइना इस प्रकार के प्रयास नहीं करेगा और यूएस का फोकस चाइना के ऊपर आ गया तो ये बहुत ही बुरा होगा चाइना के लिए। ओके, तो एक तो हमें ये पूरा शिफ्ट देखने को मिल रहा है। और चाइना अगर किसी वजह से कमजोर होता है तो इसका पूरा इंपैक्ट एशियन रीजन पर देखने को मिलेगा, क्योंकि एशिया रीजन में आप देखेंगे चाइना कितनी बड़ी कंट्री है और इतनी बड़ी कंट्री का कमजोर होना इस पूरे एशियन डायनेमिक को प्रभावित करेगा, ये तो पक्का है। ओके, तो ये हो गया दूसरा point. Now the third point is from the perspective of power of the east. देखिए, ये देखा जा रहा था कि 2021 में जब अमेरिका ने अपने आप को अफगानिस्तान से वापस किया, 2021 में इन्होंने अपने सारे सैनिक यहां से निकाल लिए, तो कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा था कि यूएस की स्ट्रेटेजी एशिया में कहीं ना कहीं वीक हो रही है। और यूएस जब कमजोर हो रहा था तो चाइना को ये लगा कि यहां मेरे पास अच्छा ऑप्शन है इमर्ज होने का। और सभी एनालिस्ट ये मानकर चल रहे थे कि रशिया अगर, सॉरी अमेरिका अगर इस रीजन में वीक है तो चाइना यहां उभरेगा ही उभरेगा। लेकिन चूंकि रशिया रशिया जो है वो यूक्रेन में वीक हो रहा है और रशिया वीक होगा तो इसका सीधा इंपैक्ट चाइना पर भी पड़ेगा। अब देखिए, इसको ना समझने के लिए आप एक सिंपल थिंग एज्यूम कर सकते हैं कि मान लीजिए आप एक क्लास में बैठे हुए हैं और क्लास में आपका फ्रेंड क्लास का मॉनिटर है, ठीक है। अब चूंकि मॉनिटर आपका फ्रेंड है, ऐसे में आप अपनी क्लास में पूरा एकदम ओपनली घूम सकते हैं, कोई आपको चैलेंज करने की कोशिश नहीं कर सकता क्योंकि आपका फ्रेंड मॉनिटर है, वो आपको बचा ही लेगा किसी भी परिस्थितियों से। लेकिन उसी क्लास में आपका एक राइवल है, दुश्मन है, और ये आपके मॉनिटर को ही किसी तरीके से निगेटिवली इंपैक्ट कर देता है, है ना, उसको प्रभावित कर देता है, तो आप पर भी तो इसका सीधा इंपैक्ट पड़ेगा ना। तो यहां मॉनिटर की सिचुएशन में है आपका रशिया, क्लासमेट जो है, जो आपका फ्रेंड है वो है चाइना, और जो आपका राइवल है वो है यूएस। तो अगर राइवल के द्वारा मॉनिटर को कमजोर कर दिया जाता है, मतलब रशिया को कमजोर कर दिया जाता है, तो सीधा इंपैक्ट चाइना पर भी देखने को मिलेगा। ओके, तो ये हैं हमारे तीन चार डायनेमिक्स। उसके बाद अगर इकोनॉमिक फ्रंट पर भी आप देखने की कोशिश करें तो कहीं ना कहीं ये दिखाई देगा चाइना की इकोनॉमिक ग्रोथ कोविड के बाद से स्लो हो रही है, लेकिन अगर कंपैरेटिवली देखेंगे तो यूएस एक स्ट्रांग पोजीशन में है। हालांकि मंदी की संभावना तो सभी जगह बनी हुई है, लेकिन चाइना के कंपैरिजन में यूएस को देखेंगे तो उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ काफी अच्छी है अभी भी। तो ऐसे में अगर एशिया की बड़ी कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ कम है और यूएस की इकोनॉमिक ग्रोथ ज्यादा है तो इसका सीधा इंपैक्ट एशिया पे पड़ेगा। Next point is Indo Pacific strategy. देखिए, अभी तक ये माना जा रहा था कि अमेरिका का पूरा फोकस यूक्रेन पर है, यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट पर है, अब चूँकि रशिया वहाँ पर वीक स्थिति में दिखाई दे रहा है, यहाँ पर अब कोई प्रॉब्लम की बात ज्यादा नहीं दिखाई दे रही है अमेरिका को। तो ऐसे में अमेरिका फोकस कहाँ करेगा? अमेरिका फोकस करेगा इंडो पैसिफिक रीजन पर, और इसीलिए इंडो पैसिफिक रीजन में अमेरिका की जो प्रोग्रेस है वो देखने को आगे मिल सकती है। ये हमारा तीसरा, सॉरी, फिफ्थ इंपैक्ट पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट इंपैक्ट की बात करें तो आपने देखा होगा कि जब से रशिया ने यूक्रेन में इन्वेजन किया है, रशिया के द्वारा एक धमकी भी दी गई थी कि रशिया अपनी टेरिटरी को सेव करने के लिए, उस पर अपना अधिकार जमाए रखने के लिए न्यूक्लियर वेपन्स का भी इस्तेमाल कर सकता है। और इसी प्रकार से रशिया को पूरे वर्ल्ड में एक एग्रेसिव कंट्री के रूप में देखा जा रहा है। और एशिया में भी अगर आप देखेंगे तो एशिया में चाइना एक एग्रेसिव कंट्री है। और एशिया का अगर आपको एग्रेशन देखना है चाइना का तो आप चले जाइए साउथ चाइना सी में। साउथ चाइना सी में जितनी भी कंट्रीज हैं वो कहीं ना कहीं चाइना के एग्रेशन से प्रभावित हैं, चाहे वो वियतनाम हो, चाहे वो मलेशिया हो, चाहे वो आपका, अ, ताइवान हो, सभी इस चैलेंज को फेस कर रहे हैं। तो ऐसे में इन कंट्रीज में एक आर्म रेस बढ़ जाएगी। ये लोग क्या करेंगे, ये एशियन कंट्रीज अपने डिफेंस एक्सपेंडिचर को बढ़ाने की कोशिश करेंगे, यहाँ पर वो ज्यादा से ज्यादा आर्म्स एक्वायर करने की कोशिश करेंगे। तो वॉर तो हो रहा है रशिया और यूक्रेन के बीच में, लेकिन इससे आर्म की रेस कहाँ पर बढ़ रही है? आर्म की रेस बढ़ रही है एशिया में। ओके, तो this is the another impact. Now अगर इंपैक्ट ऑन इंडिया की बात करें तो भारत पर भी एक इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। मॉडरेट लोग ऐसा मान रहे हैं कि इंडिया में एक पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा चाइना की तरफ से, क्योंकि चाइना बिल्कुल नहीं चाहेगा कि वो अपने नेबर कंट्री से किसी भी प्रकार का कॉन्फ्लिक्ट रखे। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि रशिया चाइना के मुकाबले तो एक मजबूत स्थिति में है, और इतनी मजबूत कंट्री होने के बावजूद उसने यूक्रेन में इन्वेजन किया और उस पर अपना कंट्रोल नहीं रख पाया। तो चाइना भी अपने पड़ोसियों के साथ संबंध को बेहतर बनाने की कोशिश करेगा और इसमें भारत भी शामिल होगा, ऐसा एनालिस्ट मान रहे हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो इसकी संभावना कम दिखाई देती है, क्योंकि चाइना में जिस प्रकार से नेशनलिज्म का उभार हो रहा है और प्रेसिडेंट को चुना गया है, अ, शी जिनपिंग को, तो ऐसे में बिल्कुल नहीं लगता कि इंडिया के अगेंस्ट उनकी पॉलिसी में किसी प्रकार का परिवर्तन आने वाला है। ओके, तो ये एक यहाँ पर इंडिया का व्यू पॉइंट आ जाएगा। उसके बाद आप देखेंगे एशिया पर एक और इंपैक्ट पड़ेगा। अगर हमने इस पूरे वार सिचुएशन को सही से समझा है तो हम इसको कंक्लूड कर सकते हैं कि इसमें यूएस बेटर पोजीशन में आ रहा है और चाइना रशिया वीक पोजीशन में आ रहे हैं। और आप जानते हैं कि जो स्ट्रांग पोजीशन में होता है उसी को सब सपोर्ट करते हैं। आपके पड़ोस में फॉर एग्जांपल आपके पड़ोस में एक व्यक्ति है जो बहुत ज्यादा रिच है, आपको रोज चाय पानी पर बुलाता है, और दूसरा पर्सन है जो आपसे कुछ ना कुछ डिमांड करता रहता है। तो आप किसका सपोर्ट ज्यादा लेने की कोशिश करेंगे? आप रिच व्यक्ति के पास जाएंगे जो मजबूत स्थिति में है, उसके साथ समर्थन बनाने की कोशिश करेंगे, है ना। तो सेम चीज हो रही है कि एशियन कंट्रीज के पास अगर आप ऑप्शन की बात करें तो एशियन कंट्रीज किसकी तरफ अट्रैक्ट होंगी? एशियन कंट्रीज अमेरिका की तरफ अट्रैक्ट होंगी क्योंकि वो बेहतर स्थिति में है। ओके, और अगर मैं बात करूं अमेरिका की स्थिति की तो वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद से आप देखेंगे अमेरिका किसी भी प्रकार से डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में नहीं कूदा, लेकिन उसके बावजूद भी एक एडवांटेज में रहा है। जैसे यूरोप में अभी जो सिचुएशन चल रही है उसमें भी अमेरिका सीधे तौर पर वार में नहीं आया, युद्ध में नहीं आया वो, लेकिन उसके बावजूद भी वो एक एडवांटेज वाली स्थिति में है। तो ये वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद से ऐसा कंटिन्यूस चला आ रहा है कि यूरोप में कोई भी कॉन्फ्लिक्ट होता है अमेरिका उसमें विजेता ही रहता है। ओके, इसके बाद अगर हम बात करें यूनाइटेड नेशन, स्टेट की नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी अभी पब्लिश हुई थी, उसमें इन्होंने एक जिक्र किया था कि यूरोपियन कंट्री और एशियन कंट्री को आपस में मिलकर काम करना चाहिए ताकि रशिया और चाइना जैसे थ्रेट को हम कम कर सकें। और इसी तरीके से नेटो का समिट हुआ था मैड्रिड में इसी साल, वहां पर देखा गया कि पहली बार कुछ कंट्रीज ने इसमें पार्टिसिपेशन किया, जैसे Australia, Japan, New Zealand and South Korea. तो ये अमेरिका के एशिया में बढ़ते प्रभाव को दर्शाता है। ठीक है, तो ये हमारा टॉपिक हो गया रशिया यूक्रेन वॉर के एशिया पर क्या-क्या इंपैक्ट होंगे। इसके अलावा आपको इस टॉपिक में कुछ भी प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है, हम कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से इसको कवर कर चुके हैं। पिछली वाली पीडीएफ और इस वाली पीडीएफ को कंबाइन कर लीजिएगा, ये टॉपिक आपका पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। ठीक है, चलिए, so now next topic is ASEAN. देखिए आसियान आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से काफी इंपॉर्टेंट है। 2018 में यहां से एक क्वेश्चन आया था और क्वेश्चन में पूछा गया है कि आसियान के फ्री ट्रेड पार्टनर्स में से कौन-कौन सी कंट्री शामिल होती हैं। अब इसका आंसर क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, लेकिन मैं आपको यहाँ एक हिंट जरूर दे देना चाहता हूँ इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। आप देखेंगे आसियान जो कंट्रीज हैं वो साउथ ईस्ट एशियन कंट्री हैं और एशिया अपने आप में एक कॉन्टिनेंट है। ठीक है, ऐसे में एक कॉन्टिनेंट का अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है तो उसमें शायद ही आपको किसी दूसरे कॉन्टिनेंट से कंट्रीज देखने को मिले। तो आप यहां कोशिश करिएगा कि अदर कॉन्टिनेंट की कंट्री जो है उसको एलिमिनेट कर दिया जाए, और जब आप ये एलिमिनेट करेंगे आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। और आपको मुझे ये कमेंट सेक्शन में बताना है कि क्वेश्चन नंबर वन का क्या आंसर है। नाउ एक और क्वेश्चन पूछा था 2016 में, क्वेश्चन नंबर टू, इसका आंसर भी आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में। क्वेश्चन है, एक न्यूज़पेपर में एक टर्म यूज होता है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। अब ये किस कंट्री के कंटेक्स्ट में यूज होता है वो आपको बताना है। तो इसका ऑप्शन जो है सॉल्यूशन आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ओके, चलिए नाउ अगर इंडिया आसियान रिलेशन के कंटेस्ट को देखें, अभी हम इसको डिस्कस क्यों कर रहे हैं, तो मैंने आपको बताया कि आसियान और इंडिया के बीच में एक समिट हुई है और ये नाइनटीन्थ आसियान इंडिया समिट है और इसमें भारत और आसियान के संबंधों के 30 साल पूरे हो चुके हैं, उसी को सेलिब्रेट किया जा रहा है। ये जो बैठक है वो कंडक्ट की गई थी कंबोडिया में, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और हम इसके बैकग्राउंड को पहले भी डिस्कस कर तो, कर चुके हैं कि 1967 में इसको स्टैब्लिश किया गया था बैंकॉक डिक्लेरेशन के माध्यम से। ओके, और ये कहाँ पर है? ये थाईलैंड में है। और शुरू में इसमें 5 कंट्रीज ने साइन किए थे, जिसमें Indonesia, Malaysia, Thailand, Singapore and Philippines आते हैं। और बाकी की कंट्रीज ने इसको बाद में ज्वाइन किया था, जैसे कि Myanmar, Laos, Vietnam, Brunei. Okay, तो इसमें total 10 member countries present time में शामिल हैं। इसके बाद इनकी जो चेयरमैनशिप है वो रोटेट होती रहती है और रोटेट होती है ये अल्फाबेट के बेसिस पर, मतलब ए बी सी डी टाइप से जो भी अल्फाबेटिकल ऑर्डर चलेगा उसके हिसाब से कंट्रीज के बीच में प्रेसिडेंसी रोटेट होती रहेगी। ओके, तो ये हो गया हमारा इंडिया आसियान रिलेशन का थोड़ा सा ब्रीफ बैकग्राउंड। इसके बाद अगर मैं आपको इंडिया और आसियान के रिलेशन का बैकग्राउंड बताऊं, किस प्रकार के रिलेशन इन दोनों के बीच में रहे हैं, तो आप यहां कई प्रकार के रिलेशन देख सकते हैं। Now the first one is economic cooperation. Economic cooperation में क्या है, देखिए इंडिया और चाइना के बीच में जो ट्रेड है 2019-20 में वो 79 बिलियन डॉलर रहा है। सॉरी, 2020 एंड 21 में, ठीक है, 79 बिलियन डॉलर का व्यापार है। और 79 बिलियन डॉलर अपने आप में काफ़ी ज़्यादा है, इतना बड़ा व्यापार हो रहा है तो हमारे बहुत अच्छे पार्टनर हैं ये पूरे कंट्रीज, ठीक है। उसके बाद अगर मैं आपको बताऊं तो ट्वेंटी, सॉरी, 2009 में हमने इन कंट्रीज के साथ एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया था गुड्स के ट्रेड को लेकर, तो वस्तु के व्यापार को लेकर हमने एफटीए साइन किया। उसके बाद फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया था 2014 में इन सर्विसेज एंड इन्वेस्टमेंट, ठीक है। और इसके बाद से आप देखेंगे कि दोनों ही कंट्रीज के बीच में इकोनॉमिक रिलेशन काफ़ी ज़्यादा बेटर हो गए और इसी का परिणाम है 79 बिलियन डॉलर का व्यापार होना, ठीक है। अब ये 79, अ, जो थो-, अ, जो है वो थोड़ा सा कोविड की वजह से अफेक्ट हो गया था, वरना इनके बीच में रिलेशन इससे पहले की अगर मैं आपको बताऊं 2019 एंड 20 में जो रिलेशन है इकोनॉमिक वो 87 बिलियन डॉलर तक पहुंच गए थे। Okay, so this is the importance of ASEAN. उसके बाद दोनों कंट्रीज के बीच में कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कॉपरेशन एग्रीमेंट भी साइन हो रखा है। तो सी ई सी ए बहुत सारी कंट्रीज जो एशिया आसियान में आती हैं उनके साथ इंडिया ने सी ई सी ए साइन कर रखा है, ये भी इकोनॉमिक कॉपरेशन को दिखाता है। उसके बाद सेकंड बात करें हम पॉलिटिकल कॉपरेशन की, तो पॉलिटिकल कॉपरेशन को बढ़ावा देने के लिए आसियान इंडिया सेंटर इसकी स्थापना की गई है, जिसका काम होता है दोनों ही कंट्रीज के बीच में, इवन आसियान एक कंट्री नहीं है, आसियान कंट्रीज का ग्रुप है, तो आसियान और इंडिया के बीच में पॉलिसी रिसर्च को बढ़ावा देना, इसके अलावा दोनों के बीच में कॉपरेशन को बढ़ावा देना, ये सारे इसके ऑब्जेक्टिव हैं। अगर हम तीसरी बात करें तो रिलेशन में आपको फाइनेंशियल असिस्टेंस भी दिखाई देगा। फाइनेंशियल असिस्टेंस, तो भारत ने इन कंट्रीज को ना बहुत सारे मौकों पर असिस्टेंस भी दिया है फाइनेंशियली, कई सारे फंड्स इसमें आप इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे आसियान इंडिया कॉपरेशन फंड, इसके अंतर्गत भारत ने काफी ज्यादा मदद पहुंचाई है। उसके बाद आप देख सकते हैं ASEAN India science and technology development fund, उसके बाद ASEAN India green fund, green energy को लेकर है ये, ठीक है। तो इस प्रकार के बहुत सारे फंड्स के माध्यम से भारत ने यहां पर इनको मदद भी पहुंचाई है। उसके अलावा भारत ने कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए भी प्रयास किए हैं। कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए एक आपने जरूर नाम सुना होगा, कालादान परियोजना, कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट, ठीक है जी। तो कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट हो गया यहाँ पे। अब कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट के अंतर्गत हम कोलकाता को जोड़ेंगे म्यांमार के सितवे बंदरगाह से, ठीक है, म्यांमार का सितवे बंदरगाह, और उसके बाद कालादान रिवर के माध्यम से इंडिया के नॉर्थ ईस्ट रीजन से इसको फिर से जोड़ दिया जाएगा। तो इस पर मैं एक शॉर्ट वीडियो आपको और बना दूंगा, तो एक मिनट के अंदर सारा कालादान जो मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है उसको हम मैप पे डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार के दोनों कंट्रीज के बीच में रिलेशन यहाँ देखने को मिलते हैं। अगर हम करंट बैठक की बात करें, उस बैठक के बाद क्या-क्या आउटकम्स आए, तो इंडिया यहाँ पर सपोर्ट करता है आसियान की सेंट्रलिटी का। अगर आप आसियान कंट्रीज की पोजीशन देखेंगे, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज की, तो ये यहाँ पर दिखाई देती हैं और ये एक स्ट्रेटेजिक रूप से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्षेत्र है, क्योंकि ये इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन के बीच में है, ठीक है। तो इसीलिए भारत इनकी सेंट्रलिटी का समर्थन करता है और इनके साथ रिलेशन अगर हमारे बेटर होंगे तो हम दोनों ही प्रकार की कंट्रियों से अच्छे संबंध बना सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये कनेक्ट करने का काम कर रहा है इंडिया को यहाँ ईस्ट एशियन कंट्रीज से। ओके, तो ये हमारा पहला यहाँ, अ, जो है आउटकम आया। उसके बाद दूसरे आउटकम की बात करें तो हमने अपने रिलेशन को आसियान कंट्रीज के साथ और ज्यादा मजबूत करने की कोशिश की है, क्योंकि जब 1992 में हमने आसियान के साथ रिलेशन स्थापित किए थे तो वो रिलेशन बहुत ज्यादा रीजनल थे, मतलब ऐसा बहुत ज्यादा प्रोग्रेस उसमें नहीं दिखाई देता था। और उस समय आप जानते हैं कि हमारी जो पॉलिसी हुआ करती थी वो लुक ईस्ट पॉलिसी के नाम से जानी जाती थी। और आपको लुक ईस्ट नाम से ही पता लग रहा होगा कि हम अपने पड़ोसी देशों को लेकर बहुत ज्यादा कीन नहीं है, बहुत ज्यादा हम अट्रैक्टिव नहीं है, हम उनके ऊपर ध्यान ही नहीं दे रहे थे। लेकिन फिर हमें जब महसूस हुआ कि हमारे नेबर्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, उनके साथ हमारे इकोनॉमिक कोऑपरेशन होने चाहिए, पॉलिटिकल कोऑपरेशन होने चाहिए, स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन होने चाहिए, तो हमने अपनी इस लुक ईस्ट पॉलिसी को चेंज करके एक्ट ईस्ट पॉलिसी में कन्वर्ट कर दिया, जिसका मतलब है हम अपने पड़ोसी देशों के साथ अब प्रोएक्टिव तरीके से रिलेशंस को बनाएंगे, ठीक है। तो यहां पर एक्ट ईस्ट पॉलिसी इस बात को दर्शाती है कि आसियन, आसियान कंट्रीज हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं हर एस्पेक्ट से, चाहे वो इकोनॉमिक हो, चाहे वो, अ, स्ट्रेटेजिक हो, चाहे वो कल्चरल हो, हर एस्पेक्ट से आपको ये इंपॉर्टेंट दिखाई देंगी। इसके बाद इस समिट में एक आउटकम आया है, दोनों ही, अ, अगर हम आसियान की बात करें और इंडिया की बात करें तो दोनों ने नेविगेशन एंड ओवर फ्लाइट के ने-, अ, फ्लाइट को यहाँ पर, अ, इंपॉर्टेंट दिया है, है ना, इसको एक इंपॉर्टेंस दिया है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी भी प्रकार के डिस्प्यूट होते हैं, अ, ओशन में या फिर एयर में, तो इन डिस्प्यूट को पीसफुल तरीके से सॉल्व किया जाएगा, जो इंटरनेशनल लॉज हैं उनके माध्यम से सॉल्व किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई समुद्र से लेकर विवाद हो गया तो अनक्लोज के नियमों को फॉलो किया जाएगा, ठीक है। तो अनक्लोज क्या करता है, ये समुद्र से संबंधित नियमों को बनाता है। उसके बाद यहां पर इंटरनेशनल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है एक, तो इनके नियमों को फॉलो किया जाएगा अगर किसी प्रकार का डिस्प्यूट होता है एयर को लेकर। उसके बाद इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के लॉज को भी यहाँ फॉलो किया जाएगा। तो किसी भी प्रकार के डिस्प्यूट होते हैं नेविगेशन को लेकर, ओवरफ्लाइट को लेकर, तो हम इंटरनेशनल लॉज का पालन करेंगे। ये दोनों ही, अ, ग्रुप्स ने जो है रीअफर्म किया है। उसके बाद मैरीटाइम कोऑपरेशन को बढ़ाने की बात हुई है। अब देखिए, मैरीटाइम कोऑपरेशन इस क्षेत्र में काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसा कि हम यहां पर देख सकते हैं कि इंडियन ओशन रीजन है और इधर पैसिफिक ओशन है, तो यहां पर एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है, that is piracy.
तो यहाँ जितने भी जहाज वगैरह जाते हैं उन जहाज को लूट लिया जाता है चोरों के द्वारा। तो ऐसे में यहाँ पर पेट्रोलिंग करनी काफ़ी ज़रूरी है और अगर आप इन कंट्रीज़ के साथ बेटर रिलेशन बनाते हैं आसियान कंट्रीज़ के साथ, तो कहीं ना कहीं आप समुद्र में अपनी बेहतर स्थिति को बनाए रखने में सक्षम रहेंगे। ठीक है, तो ये एक इसका आउटकम आएगा। उसके बाद अगली बात करें तो यहाँ पर टेररिज्म एंड ट्रांसनेशनल क्राइम को लेकर भी बात होगी, क्योंकि देखिए इंडिया सबसे ज़्यादा प्रभावित रहता है टेररिज्म जैसी चीज़ों से। तो हमेशा कोई भी फोरम हो, इंडिया का एक एस्पेक्ट जरूर निकल के आता है, वो है टेररिज्म पर कोऑपरेशन। ठीक है, तो चाहे वो साइबर क्राइम हो, चाहे वो मनी लॉन्ड्रिंग हो, चाहे वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो, या फिर हथियारों की स्मगलिंग हो, इन सभी को रोकने के लिए भारत जरूर प्रयास करेगा कि बाकी सभी कंट्रीज भारत को समर्थन दें। ओके, तो ये एक चीज आ गई, क्योंकि इंडिया का जो इमेज है इंटरनेशनल लेवल पर वो पीसफुल कंट्री के रूप में है, और अगर इंडिया पीसफुल कंट्री बना रहता है तो ये भारत की दावेदारी को भी प्रस्तुत करता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। तो हमारे बहुत सारे हित इस चीज से जुड़े हुए हैं। ना आगे और आउटकम्स की बात करें, देखिए मैंने बहुत सारे आउटकम्स लिखे हैं इस सबमिट के, आपको अगर एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से याद रखने हैं कोई भी चार पांच याद रख लीजिएगा, क्योंकि लिमिटेड कंटेंट हमें वहां पर लिखना होता है 250 वर्ड्स में या फिर 150 वर्ड्स में आपका इतना कंटेंट इनफ होगा। ओके, चलिए उसके बाद हमारा कोऑपरेशन है स्पेस सेक्टर में। अब स्पेस सेक्टर में क्या कोऑपरेशन हुआ है इस आउटकम के, इस सबमिट में, तो वियतनाम एंड इंडोनेशिया के अंतर्गत एक tracking data reception and processing station बनाया जाएगा। देखिए हमारे सैटेलाइट जो होते हैं, सैटेलाइट को आपको ट्रैक करने की जरूरत पड़ रही है कि कहां पर वो ट्रैवल कर रहा है इस समय, उससे जो डेटा आ रहा है उस डेटा को आपको रिसीवर के थ्रू रिसीव करना पड़ता है। तो इन सारी चीजों के लिए यहाँ पर कुछ सेंटर स्थापित किए जा रहे हैं वियतनाम एंड इंडोनेशिया में। तो ये स्पेस सेक्टर में हमारे कोऑपरेशन को दर्शा रहा है। उसके बाद दोनों ने अपने व्यापार को बढ़ावा देने के लिए India ASEAN trade in goods agreement को और ज्यादा मजबूत बनाने पर जो है जोर दिया है। उसके बाद डिजिटल सपोर्ट एग्रीकल्चर पर भी यहाँ बात हुई है। आप जानते हैं कि क्लाइमेट चेंज होने की वजह से हमारे एग्रीकल्चर को काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही है, क्रॉपिंग फील्ड्स में काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन देखने को मिल रहे हैं। तो इन सभी चीज़ों के लिए हम स्मार्ट एग्रीकल्चर को कैसे प्रमोट कर सकते हैं, इसको लेकर भी दोनों जो आसियान एंड इंडिया है वो काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेसिव है। ओके, उसके बाद मिलिट्री मेडिसिन के क्षेत्र में एक न्यू कोऑपरेशन देखने को यहाँ पर मिला है। अब मिलिट्री मेडिसिन का मतलब होता है कि बैटल फील्ड में आप जानते हैं कि बहुत सारे जो आ, हमारे सोल्जर्स हैं वो घायल हो जाते हैं, तो उनका ट्रीटमेंट करना, उनको अच्छे से देखभाल करना, ये सभी इसके ऑब्जेक्टिव्स रहेंगे। ठीक है, तो ये हमारा इस समिट का आउटकम है। बाकी अगर वे फॉरवर्ड की बात करें तो दोनों ही आसियान एंड इंडिया को आपस में कोऑपरेशन बढ़ाने की ज़रूरत है। अब आप मल्टीपल फॉरम्स में, मल्टीपल रीजनल ग्रुप में अपने कोऑपरेशन को बढ़ा सकते हैं। जैसे कोऑपरेशन आप कर सकते हैं इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के माध्यम से, आप बिम्स्टेक के माध्यम से कर सकते हैं कोऑपरेशन। उसके अलावा आप यहाँ पर I M T G T के माध्यम से भी कोऑपरेशन कर सकते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है Indonesia Malaysia Thailand growth triangle, ठीक है। अब इनके बारे में थोड़ी थोड़ी रिसर्च आप लोग कर लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं रिसर्च करूंगा आप लोगों को इसके भी बारे में भी बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा एक्सटेंड हो जाएगा हमारा लेक्चर, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क रहेगा, आप बिम्स्टेक के बारे में पढ़ेंगे, इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के बारे में पढ़ेंगे, ये काफ़ी पुराना हो गया है, और I M T G T के बारे में भी आप लोग पढ़ेंगे, ठीक है। अब एक क्वेश्चन और दिखा देता हूँ आपको, mains previous year question paper में पूछा था। अब ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 2016 में पूछा हुआ है क्वेश्चन कि पोस्ट कोल्ड वॉर एरा में भारत की लुक ईस्ट पॉलिसी के इकोनॉमिक एंड स्ट्रेटेजिक डायमेंशन क्या है, ठीक है, उस पर आपको फोकस करना है। देखिए, जब भी हम आसियान कंट्रीज की बात करेंगे तो वहां look east policy, act east policy का जिक्र जरूर करना है, और जब look east act east policy के बारे में क्वेश्चन आएगा तो हमें आसियान का जिक्र जरूर करना है, ठीक है। तो ये आपका टॉपिक यहां पर कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद the last topic is G twenty meeting take away. अब इस मीटिंग के क्या टेक अवे हैं, देखिए हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, सिर्फ टेक अवे सुन लीजिए। यहाँ पांच पॉइंट्स हैं। पहला तो ये है कि इंडिया ने रशिया को एक मैसेज दिया है, और इंडिया का मैसेज वही रहेगा, this era is not for war. आप यहां युद्ध करने की कोशिश मत करिए। जी ट्वेंटी मीटिंग में अगेन भारत के द्वारा ये बात कही गई है। तो एक तो हो गया टेक अवे नंबर वन। उसके बाद दूसरे टेक अवे की बात करें तो यहां पर पहली बार भारत को इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन की प्रेसिडेंसी मिली है। अभी तक भारत ने इतने बड़े लेवल पर किसी ऑर्गेनाइजेशन की प्रेसिडेंसी नहीं की है। तो दूसरा टेक अवे हो गया ये। तीसरे टेक अवे की बात करें तो वर्ल्ड की दो मोस्ट पावरफुल इकोनॉमीज ने आपस में कोऑपरेशन बढ़ाया है, जिसमें यूएस एंड चाइना है। अब मैंने आपको बता दिया कि ये कोऑपरेशन क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि अमेरिका की स्थिति मजबूत है, रशिया की स्थिति कमजोर हो रही है और चाइना की स्थिति भी उसकी वजह से कमजोर हो रही है। तो चाइना कोशिश करेगा कि अमेरिका के साथ बेहतर संबंध विकसित किए जाएं। Okay, the fourth take away is divide between Russia and West in is evident. आपने देखा होगा कि यूक्रेन के बाद जब से कॉन्फ्लिक्ट हुआ है तब से वेस्टर्न कंट्रीज और रशिया के बीच में कोऑपरेशन बहुत ज़्यादा कम हो चुका है, ठीक है। तो ये जी ट्वेंटी में भी हमें देखने को मिला। उसके बाद meeting of Indian prime minister and Chinese president. देखिए 2020 से जब बॉर्डर डिस्प्यूट हुआ था इंडिया और चाइना का, तब से दोनों के बीच में कुछ पब्लिक मीटिंग देखने को नहीं मिली थी। तो 2020 के बाद से पब्लिक मीटिंग अब यहाँ जी ट्वेंटी में दोनों कंट्रीज के बीच में देखने को मिली है। तो ये पांच टेक अवे थोड़ा सा ध्यान में रख लीजिएगा। बाकी जी ट्वेंटी टॉपिक मैं आपको करा चुका हूँ, आप प्रीवियस लेक्चर में जाकर उसको देख लीजिएगा जिन्होंने नहीं देखा है। सो, आप लोगों का रिस्पॉन्स क्या है इस लेक्चर को लेकर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। और अगर आपको कोई क्वेरी है, कुछ पूछना है मुझसे इंटरनेशनल रिलेशन को लेकर, या फिर आप कुछ यहाँ पर ऐड ऑन करवाना चाहते हैं इस लेक्चर में मैं क्या आपके लिए कर सकता हूँ, तो वो सजेशंस भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। और अगर आपकी कोई क्वेरी भी होगी ना, तो क्वेरी भी उसी सेक्शन में आप लोग लिख दीजिएगा। मैं जब नेक्स्ट सेक्शन रिकॉर्ड करूंगा तो वो सारी क्वेरीज को एड्रेस कर दूंगा, ठीक है। चलिए, सो यहाँ पर इसको एंड करते हैं, मिलते हैं न्यू टॉपिक्स के साथ न्यू लेक्चर में। Thank you so much.